जाड़े का मौसम हो, अगर आपके पास बची हुई रोटी हो तो ये वाला रेसिपी एक बार ज़रूर ट्राई कर लीजिएगा। काफ़ी मज़ेदार और टेस्टी रेसिपी है। सच में करना कुछ भी नहीं है। एक कढ़ाई में मैंने लिया है दो चम्मच तेल, आठ दस लहसुन की कलियाँ जिसे मैंने बारीक काट लिया। इसे हल्का सा भूनने के बाद मैंने डाला दो मीडियम साइज़ का आलू जिसे मैंने बारीक काट लिया है। आलू डालने के बाद हीट को मीडियम टू लो कर देना है और हल्का सा लगातार चलाते हुए हल्का सा सॉफ्ट होने तक इसे भून लेना है। तो बस ऐसे हमें भून लेना है इसे। इसके बाद हम इसके अंदर डालेंगे प्याज और हरी मिर्च। तो एक मीडियम साइज़ का प्याज जिसे मैंने बारीक काट लिया है और एक हरी मिर्च, उसे भी इसके अंदर डाल देंगे। अच्छे से मिक्स करेंगे। प्याज को मैंने बाद में इसलिए डाला क्योंकि ना ये प्याज बाद में डालने से और हरी मिर्च स्टफिंग का जो टेस्ट आता है ना बहुत बढ़िया आता है। तो प्याज और हरी मिर्च डालने के बाद इसमें थोड़ा सा हल्दी पाउडर, थोड़ा सा ना लाल मिर्च पाउडर डाल के अच्छे से मिक्स कर देंगे और आधा चम्मच मैंने ना इसके अंदर पानी डाल दिया है। तो बस अच्छे से मिक्स करेंगे और मीडियम टू लो हीट पे इसे लगातार चलाते हुए पका लेंगे। तो देख सकते हैं इतना पका लेना है और पकने के बाद इसके अंदर हम डालेंगे हरा मटर। तो अभी जाड़े का मौसम है तो बहुत ही आसानी से हरा मटर मिल जाता है मार्केट में। आधा कप मैंने हरा मटर लिया, इसे दरदरा पीस लिया है मिक्सी जार में डाल के और फिर इसके अंदर हम डालेंगे। बिना आलू उबाले हम स्टफिंग रेडी कर रहे हैं। काफ़ी टेस्टी और कमाल की ये रेसिपी है, सच बता रही हूँ, कुछ भी मेहनत नहीं ज़्यादा है। मैंने मटर को हल्का सा दरदरा पीसा, थोड़ा सा मिक्सी जार में ना पानी डाल के इसके अंदर डाल दिया। अच्छे से मिक्स करेंगे और थोड़ा सा नमक डाल के इसे मीडियम टू लो हीट पे तीन से चार मिनट के लिए पका लेंगे। मिक्स कर लेते हैं और हीट को लो कर देते हैं। एकदम से सॉफ्ट होने तक इसे लगातार चलाते हुए हल्का सा मैश करते रहेंगे बीच बीच में और इसे पका लेंगे। तो ये स्टफिंग काफ़ी टेस्टी बनेंगे और मेहनत कुछ भी ज़्यादा नहीं करना पड़ेगा। दो आलू को सिर्फ़ काटना है और प्याज को काटना है, कुछ ज़्यादा मेहनत नहीं है। तो बस तीन से चार मिनट हो चुका है, स्टफिंग हमारा बिल्कुल रेडी हो चुका है। तो हम ले लेंगे एक तवा, तवे पे लगा लेंगे घी या बटर। मैंने थोड़ा सा घी लगा लिया है और मेरे पास ब्रेड था, उसे मैं सेक लेती हूँ। अगर आपके पास ब्रेड ना हो तो सिर्फ़ ये स्टफिंग आप रोटी पे अप्लाई कर सकते हैं। मेरे पास ब्रेड था तो मैं ब्रेड पे भी कर लूँगी और रोटी पे भी। तो मैंने सुबह में रोटी बना के रखी थी, अभी शाम का टाइम है और चाय या कॉफ़ी के साथ ये वाला जो रेसिपी है ना, ज़रूर ट्राई करिएगा। कमाल की रेसिपी है, मज़ा बहुत ज़्यादा आएगा। और क्योंकि जाड़े का मौसम है तो बची हुई रोटी से ये नाश्ता आराम से रेडी कर सकते हैं आप। आलू उबालने की भी झंझट नहीं है और आसान रेसिपी है। आप देख सकते हैं कितना आसान है। तो मैंने ना सारे स्टफिंग ब्रेड पे डाल दिया है, अच्छे से फैला दिया है, भर भर के डाल दिया है। और दूसरा वाला ब्रेड भी सेक लेते हैं एक साइड से और फिर इस पे भी यही वाला स्टफिंग डाल के। और थोड़ा सा मोजरेला चीज़ था मेरे पास, उसे भी इसके ऊपर डाल देते हैं।
आपके पास अगर चीज़ ना हो तो पनीर का टुकड़ा छोटा छोटा काट लीजिए, उसके ऊपर डाल दीजिए, टेस्टी भी हो जाएगा और हेल्दी भी। और वो भी ना हो, पनीर ना हो, मोज़रेला चीज़ ना हो, तो आप ना थोड़ा सा नमकीन भुजिया इसके ऊपर ना सिक जाने के बाद भर भर के डाल दीजिए, तो बहुत टेस्टी हो जाएगा। चाय और कॉफ़ी के साथ मजा आएगा खाने में। तो ना देखिए अच्छे से हमारा चीज़ मेल्ट हो चुका है। तो बस हीट को एकदम से लो करके हम मेल्ट होने देंगे चीज़ को, तो अच्छे से सिक जाने देंगे और लो हीट पे इसे थोड़ी देर छोड़ देंगे तो ना सारे चीज़ अच्छे से मेल्ट हो जाएंगे। तो अच्छे से ब्रेड रेडी हो चुका है। ये वाला रोटी वाला भी हम ट्राई कर ले रहे हैं। तो मेरे पास जो बची हुई रोटी थी जो मैंने सुबह में बनाई थी, उसको ना हल्का सा घी लगा के दोनों साइड से हल्का हल्का सा सेक लिया है। बस इतना सेक लेना है। और इसके अंदर जो हमने स्टफिंग ब्रेड पे डाला था सेम वही अप्लाई इस पे भी कर लेंगे। तो सारे स्टफिंग को मैंने डाल दिया है और मोज़रेला चीज़ भी इसमें भी डाल देती हूँ। और हीट को मैंने एकदम से लो रखा है। एकदम से जो हमारी रोटी है कुरकुरी हो चुकी है। मैंने इसको फोल्ड कर दिया और दोनों साइड से हल्का सा सेक लिया और जो चीज़ है अच्छे से मेल्ट हो चुका है। तो देख सकते हैं कितना शानदार बन के हमारा नाश्ता रेडी हो चुका है ये बची हुई रोटी का। और चाय कॉफ़ी के साथ आप भी ज़रूर ट्राई करिएगा। आपको रेसिपी कैसी लगी कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक ज़रूर कर दीजिएगा। चैनल पर नए हो तो सब्सक्राइब कर लीजिएगा।